जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले कि dream11 में grand league और मेगा grand league जीतने के लिए आपको टीम कैसे बनाना है। अगर आप लोग अच्छा से अच्छा टीम, एक बेहतर टीम बनाना सीख जाओगे तो आप लोग dream11 में grand league जरूर जीतोगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे World Cup का मैच चल रहा है और यहाँ पे एक मैच हो रहा है इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के बीच। इसमें यहाँ पे विनिंग अमाउंट 25 करोड़ रुपया है और यदि आप लोग रैंक 1 पे आओगे तो आपको 1.5 करोड़ रुपया मिलेगा, ठीक है। अब आपको भी पता है कि 1.5 करोड़ रुपया कमाना कितना मुश्किल काम है, ठीक है। 1.5 करोड़ रुपया कमाने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करना होगा, बहुत ही ज़्यादा पढ़ाई करना होगा। अगर आप लोग बिजनेस करते होगे तो उसमें भी बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना होगा, बहुत ही ज़्यादा समय लगेगा, ठीक है। तो इस इतना ज़्यादा अगर आप लोग दूसरे जगह मेहनत करोगे तो इतना मेहनत अगर आप लोग यहाँ पे भी कर सकते हो तो यहाँ पे भी आप लोग विनिंग कर सकते हो, ठीक है। बस इसमें थोड़ा सा मेहनत करना होगा और थोड़ा सा समय देना होगा, ठीक है। तो वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको बेस्ट से बेस्ट टीम कैसे बनाना है, आपको कितना टीम बनाना है, आपको कितना सेफ प्लेयर लेना है, कितना रिस्की प्लेयर लेना है, कितना सेफ टीम बनाना है, कितना रिस्की टीम बनाना है, ए टू जेड जानकारी वीडियो के अंदर दे-, देने वाला हूं। बस आपको वीडियो को अंत तक देखते रहना है। और दूसरा काम आपको क्या करना है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है। यहाँ पे आपको हर एक मैच का वीडियो मिलेगा, ठीक है। हर एक मैच का जो मैच होगा सभी मैच का यहाँ पे वीडियो मिलेगा। और इसके अलावा स्ट्रेटेजी वीडियो जो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको टीम बनाना है, कैसे जीतना है, कैप्टन वाइस कैप्टन का कैसे सिलेक्शन करना है, ठीक है। मैं ए टू जेड जानकारी देता हूँ कि आपको टीम कैसे बनाना है, खेलना कैसे है, टी ट्वेंटी में कैसे टीम बनाना है, ओडीआई में कैसे टीम बनाना है, ए टू जेड जानकारी आपको इस चैनल पे मिलेगी। तो इसको सब्सक्राइब करना है, ठीक है। इसका सब्सक्राइबर यहाँ पे देखो 22,000 के अप्रॉक्स में है, आपको इसको 25,000 पहुँचा देना है, ठीक है। और उसके अलावा दूसरा काम आपको यह करना है कि आपको यहाँ पे सब्सक्राइब करने के अलावा आपको मेरे चे-, Telegram ChanneL का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको मेरे Telegram ChanneL का लिंक मिलेगा, ठीक है। यहाँ से आपको मेरा Telegram ChanneL Join कर लेना है। जब आप लोग यहाँ पे जाओगे तो मेरे Telegram ChanneL पे आपको वहाँ पे स्मॉल लीग का टीम और grand league का टीम आपको मेरे Telegram ChanneL पे मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो यह मेरा Telegram ChanneL है, 3.2 के सब्सक्राइबर है, ठीक है। तो इसको भी आपको ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पे आपको देखो यहाँ पे सभी मैच का यहाँ पे वीडियो भी मिलेगा और यहाँ पे सभी मैच का यहाँ पे टीम भी मिलेगा, पिच रिपोर्ट के बारे में भी जानकारी मिलेगी, यानी कि ए टू जेड जानकारी मिलेगी और हर एक मैच का टीम वीडियो जो भी न्यूज होगा सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। और मैं आपको यहाँ पे विनिंग प्रूफ भी शेयर करते रहता हूँ, तो इसको भी आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं कि आपको टीम कैसे बनाना है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे जो मैच हो रहा है, ठीक है, तो आपको टीम कैसे बनाना है, ठीक है। तो टीम बनाने के लिए आपको एक बात ध्यान में रखना होगा कि आपको हर एक मैच में कम से कम 10 टीम कम से कम बनाना होगा, ठीक है। 10 टीम बनाओगे तभी तो आप लोग जीत सकते हो। अब किसी मैच में आपको रिस्की टीम भी बनाना होता है और किसी मैच में आपको सेफ टीम भी बनाना होता है, ठीक है। तो सेफ टीम और रिस्की टीम, अब अगर आप लोग 10 टीम बनाते हो, 20 टीम बनाने का ऑप्शन आपको मिलता है, तो इसमें आपको क्या करना है, 10 टीम बनाना है, ठीक है।
दस टीम में अगर दस टीम बनाते हो, बीस टीम ही बना सकते हो, लेकिन कम से कम दस टीम बना करके चलना है, ठीक है। दस टीम में आपको क्या करना है, छः टीम ऐसा बनाना है जिसमें आप लोग सेफ प्लेयर को कैप्टन, वाइस कैप्टन या सेफ टीम रखना है, यानी कि इसमें आपका कम से कम उन जो रुपया आप लगा रहे हो वो वापस आ ही जाए हर एक सिचुएशन में, ठीक है। उसके अलावा आपको चार टीम में रिस्की टीम बनाना है, यानी कि चार टीम ऐसा बनाना है जिसमें आप लोग का थोड़ा बहुत रुपया लॉस भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अदरवाइज आपको बेनिफिट हो तो आपका पैसा वापस आ जाए। वापस मतलब आपका जो उनचास रुपया लगा रहे हो उसके जगह पे आपको पाँच सौ रुपया, हज़ार रुपया या डेढ़ करोड़ रुपया वापस आए, ठीक है। यानी कि चार आपको रिस्की टीम बनाना है और छः आपको सेफ टीम बना करके चलना है, ठीक है। अब देखो इतना तो मैंने आपको बता दिया कि कितना टीम बनाना है, कैसे टीम बनाना है, रिस्की कितना और आपको सेफ कितना, ठीक है। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि आपको टीम कैसे बनाना है। एक टीम अगर आपको बनाते हो तो उसके लिए भी आपको कितना मेहनत करना होगा, कितना टीम बनाना होगा, ठीक है। तो मान लो आप लोग एक टीम बनाते हो, ठीक है, अगर आप लोग पहला टीम बनाते हो grand league के लिए तो उसमें कैसे प्लेयर का सिलेक्शन करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग grand league जो, जो भी जिसका भी रैंक वन पे आता है grand league, ठीक है, उसका टीम आप लोग जाकर के देखना। उसमें ऐसा होगा कि मतलब सबसे पहले तो साठ परसेंट से ऊपर वाले प्लेयर, उसके बाद चालीस परसेंट से लेकर के साठ परसेंट वाले प्लेयर और चालीस परसेंट से नीचे वाले प्लेयर, तीन टाइप के प्लेयर मिलेंगे उसके टीम में, ठीक है। साठ परसेंट से ऊपर वाले प्लेयर उसके टीम में पाँच के अप्रॉक्स में मिलेंगे, पाँच या छः या चार, ठीक है। और यहाँ पे चालीस से साठ परसेंट वाले प्लेयर कितना रहेंगे, दो या तीन, तीन रहेंगे, ठीक है। पाँच तीन आठ या छः दो आठ या चार तीन सात, ठीक है। और यहाँ पे चालीस परसेंट से नीचे वाले, ठीक है, चालीस परसेंट से नीचे वाले कितने प्लेयर मिलेंगे, तीन या चार प्लेयर मिलेंगे। तीन या चार प्लेयर वैसे प्लेयर होंगे जिसका सिलेक्शन चालीस परसेंट से कम होगा या तीस परसेंट से कम होगा, ठीक है। तो आपको अपने टीम में क्या करना है, तीन सेक्शन में डिवाइड करना है प्लेयर को। सबसे पहले साठ परसेंट से ऊपर, उसके बाद चालीस परसेंट से लेकर के साठ परसेंट के बीच में और एक चालीस परसेंट से नीचे, ठीक है। साठ परसेंट से ऊपर आपको कितना प्लेयर लेना है अपने टीम में, पाँच प्लेयर, ठीक है। और चालीस परसेंट से लेकर के साठ परसेंट के बीच में आपको दो या तीन प्लेयर लेना है, ठीक है। और आपको चालीस परसेंट से नीचे तीन या चार प्लेयर लेना है, जैसे पाँच दो सात और चार ग्यारह, पाँच तीन आठ तीन ग्यारह, इस तरीके से आपको एक टीम बनाना है, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि आपको जब टीम बनाना है तो जितने भी बड़े बड़े प्लेयर है, ठीक है, आपको एक टीम में बाईस, मतलब एक मैच में आपको बाईस प्लेयर मिलेंगे, बाईस में आपको दस वैसे प्लेयर मिलेंगे ना जिसका जो वैसे प्लेयर होंगे जिसका सिलेक्शन ज़्यादा होगा, यानी कि जिसका सिलेक्शन सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट या साठ परसेंट से ऊपर होगा, ठीक है। तो दस प्लेयर में से आपको क्या करना है कि चार प्लेयर को अपने टीम से हटा देना है, ठीक है। यानी कि पाँच या छः प्लेयर ही आपको लेना है जिसका सिलेक्शन साठ परसेंट से। कहने का मतलब यह है कि आपको बड़े बड़े प्लेयर को छोड़ना भी होना होगा, ठीक है। बड़े बड़े प्लेयर को छोड़ करके उसके जगह पे छोटे छोटे प्लेयर को अपने टीम में रखना है। मैं अभी आपको टीम बना करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है।
कैसे बनाना है तो सबसे पहले इतना तो आपको करना है, इसके अलावा आपको दो काम और करना है जो मैं आपको अभी बता दे रहा हूँ। सबसे पहला आपको फिक्स प्लेयर के रूप में, मतलब फिक्स प्लेयर ढूंढना है। फिक्स प्लेयर यानी कि वैसे प्लेयर जिसका परफॉर्मेंस इस समय चल रहा है, अच्छा खासा चल रहा है और हर एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं फिक्स प्लेयर। जिसका प्लेयर मतलब परफॉर्मेंस इस समय अच्छा खासा चल रहा है, ठीक है, उसको फिक्स प्लेयर बोलते हैं। तो वैसे प्लेयर को अपने टीम में रखना है, ठीक है। और इसको मतलब इसको कैसे रखना है, छः या सात प्लेयर आपको फिक्स प्लेयर के रूप में रख सकते हो, छः या सात, ठीक है। उसके अलावा आपको ट्रम्प प्लेयर ढूंढना होगा। ट्रम्प प्लेयर उसी प्लेयर को बोलते हैं जिसका सिलेक्शन चालीस परसेंट से कम होगा, ठीक है। तो आपको ट्रम्प प्लेयर ढूंढ लेना होगा। अब फिक्स प्लेयर में आपको क्या करना होगा ना, फिक्स प्लेयर में जैसे आपको एक टीम में, एक टीम में आपको छः या सात फिक्स प्लेयर लेकर के चलना होगा, ठीक है। और कभी-कभी आप लोग पांच प्लेयर भी रख सकते हो, ज़्यादातर आपको छः या सात रखना होगा। तो आपको फिक्स प्लेयर में क्या करना होगा कि आपको आठ या सात फिक्स प्लेयर ढूंढ लेना होगा, उसमें से एक दो प्लेयर को आपको रोटेट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको ट्रम्प प्लेयर में आपको क्या करना है, जितने भी मतलब ऐसे प्लेयर जिसका सिलेक्शन चालीस परसेंट हो, ठीक है, चालीस परसेंट या इससे कम हो, वैसे प्लेयर को ढूंढ लेना है। मान लो आपको आठ प्लेयर वैसे मिल जाते हैं या दस प्लेयर वैसे मिल जाते हैं। अब इन दस प्लेयर में से आपको छांटना है। अब इन दस, मान लो आपको दस प्लेयर मिल जाते हैं जिसका सिलेक्शन चालीस परसेंट से कम है, ठीक है, तो दस प्लेयर में से आपको सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में पता करना होगा, ठीक है। आपको पता चलता है कि यह जो पिच है बैटिंग पिच होने वाला है, तो इसमें से आपको बैट्समैन को छांट लेना है और बाकी बॉलर को हटा देना है, ठीक है। बैटिंग पिच में बैट्समैन और ऑलराउंडर को एक तरफ और बॉलर को हटा देना है, ठीक है। उसके बाद आपको बॉलर में भी आपको यह देखना होगा कि इस ग्राउंड पे फास्टर बॉलर को सपोर्ट मिलता है कि स्पिनर को सपोर्ट मिलता है। अगर फास्टर को सपोर्ट मिलता होगा तो फास्टर को मतलब इधर रख लेना है और स्पिनर को हटा देना है, ठीक है। तो दस टीम, दस प्लेयर में से आप लोग छांटोगे तो आपको सात प्लेयर या छः प्लेयर आपको यहाँ पे यानी कि ट्रम्प प्लेयर मिल जाएंगे, ठीक है। छः या सात ट्रम्प प्लेयर मिल जाएंगे, उसके बेसिस पे आप लोग टीम बना सकते हो। कैसे टीम बनाना है तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे यह जो मैच हो रहा है इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका का जो मैच हो रहा है, ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, टीम बनाना है, ठीक है। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में पहले कमेंट में आपको मेरे Telegram ChanneL का लिंक मिलेगा, वहाँ से जा करके आपको मेरा Telegram ChanneL भी ज्वाइन करना है, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि टीम कैसे बनाना है। यहाँ पे देखो इस प्लेयर का सिलेक्शन क्वांटन डिकॉक का कितना है, 93% है और यहाँ पे जोस बटलर का सिलेक्शन 70% है, यानी कि यह दोनों प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे उसके अलावा इन दोनों प्लेयर को अपने टीम में रखा जा सकता है फिक्स प्लेयर के रूप में, ठीक है। तो चलो मैं इन दोनों को अपने टीम में रख लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में देखो यहाँ पे जो रूट, डेविड मलान, आरबी डर्सन, यह जो तीन प्लेयर है इन तीनों प्लेयर का सिलेक्शन यहाँ पे सत्तर परसेंट से ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मार्को जेंसन, यहाँ पे एडन मार्करम, इन इनका सिलेक्शन ज़्यादा है। यहाँ पे कगिसो रबाडा, उसके बाद यहाँ पे ऋषि टोपली, ठीक है।
ऋषि टोपली का सिलेक्शन यहाँ पे देखो, यहाँ पे साठ परसेंट से कम है, ठीक है, यानी कि इसको हटा सकते हो। अब देखो यहाँ पे आठ प्लेयर हम लोग को मिल गया है जिसका सिलेक्शन कितना है, मतलब साठ परसेंट से ऊपर है। और यदि आप लोग यहाँ पे ऋषि टोपली को भी आप लोग काउंट कर लोगे, लगभग साठ परसेंट के अप्रॉक्स में है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको नौ प्लेयर मिल गया है, ठीक है। तो इसमें से आपको क्या करना है, इसमें से छः या सात प्लेयर को आपको फिक्स मान करके चलना है और बाकी इसमें से तीन प्लेयर को हटा देना है, ठीक है। तीन प्लेयर को कैसे हटा दोगे, जैसे मान लो यहाँ पे आपको पता करना होगा कि यह पिच कैसा है, ठीक है। तो मान लो यह वानखेड़े में मैच हो रहा है, तो यह जो पिच है बैटिंग पिच होने वाला है, तो बैटिंग पिच होने वाला है तो आपको अपने टीम में बैट्समैन को रखना है, बॉलर को हटा देना है, ठीक है। उसके अलावा आपको यह पता करना होगा कि इस ग्राउंड पे किसको, किसको विकेट मिलता है, तो इस ग्राउंड पे फास्टर बॉलर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, तो आपको अपने टीम में फास्टर बॉलर को रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यह कगिसो रबाडा है, फास्टर बॉलर है, ऋषि टोपली है, फास्टर बॉलर है, मार्को जेंसन है, फास्टर बॉलर है, और यहाँ पे यह स्पिनर है, लेकिन यह ऑलराउंडर है, बैटिंग करेगा, ठीक है, यह बैटिंग ऑलराउंडर है, ठीक है। तो यह बैटिंग करेगा तो बैट्समैन हम लोग को चाहिए, ठीक है, तो इसको भी रखा जा सकता है। डेविड मलान है, डेविड मलान इस समय फॉर्म में चला है, जो रूट है, आरबी डसन है और जोस बटलर और क्वांटन डिकॉक है, यानी कि ये सभी प्लेयर वैसे प्लेयर है जिनका सिलेक्शन ज़्यादा है और ये सभी प्लेयर हम लोग के टीम में रह सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें यहाँ पे कितने प्लेयर हैं, यहाँ पे टोटल नाइन प्लेयर है। नाइन प्लेयर में से आपको दो या तीन प्लेयर को हटाना होगा, यानी कि रोटेट कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपको फिक्स प्लेयर के रूप में ढूंढना होगा, ठीक है। तो क्वांटन डिकॉक बैटिंग और विकेट कीपिंग दोनों से पॉइंट दिला सकता है और अच्छे, बहुत ही अच्छे फॉर्म में चला है, कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन है, तो इसको हम लोग अपने टीम में रखेंगे। सिमिलरली जोस बटलर हम हमेशा अच्छा परफॉर्मेंस करता है, तो इसको हम लोग अपने टीम में रख लेंगे, ठीक है। उसके बाद यह जो प्लेयर है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे दूसरा, अ, मतलब मैं आपको बता दे रहा हूँ कैसे आपको हटाना है, ठीक है। यहाँ पे मतलब इसको आप लोग हटा सकते हो अपने टीम से, कहने का मतलब यह है। उसके अलावा यहाँ पे इस प्लेयर पे शक है, इन दोनों प्लेयर पे शक है, ठीक है, और तीसरा यहाँ पे एडन मार्करम पे शक है, ठीक है। इन तीनों प्लेयर पे हम लोग को डाउट है, यानी कि इन तीनों प्लेयर को अपने टीम से हटाया हटाया जा सकता है, ठीक है। और ऐसा नहीं कि हटाया जा सकता है, यानी कि इन तीनों प्लेयर को रोटेट कर सकते हो अलग-अलग टीम में, ठीक है। यानी कि आपको इनमें से इन तीनों प्लेयर को हटा सकते हो, ये बैट्समैन है, ठीक है, लेकिन यह आउट भी हो सकता है। वैसा होता है ना, जो रूट ये ऐसा प्लेयर है जो हर एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करता है, तो इसको अपने टीम में रखा जा सकता है। यानी कि इसमें से तीन बड़े प्लेयर को हटा सकते हो, ये ऐसा कर सकते हो, जो रूट को हटा सकते हो, ठीक है। यानी कि इन चारों प्लेयर में से, कहने का मतलब है इन चारों प्लेयर में से आपको हटा सकते हो, एक दो प्लेयर को हटा करके रोटेट करके आपको टीम बनाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे मान लो आरबी दर्शन को हटा देता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे जो रूट या डेविड मलान, इन दोनों में से किसी एक को हटा देता हूँ तो डेविड मलान को हटा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये वैसे प्लेयर है जो हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है, ठीक है, कभी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे कभी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेंगे, तो इस पर डाउट है तो इन दोनों को हटा दिया जाता है, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पे एडन मार्करम है, प्योर ऑलराउंडर नहीं है, किसी मैच में बॉलिंग करेगा किसी मैच में बॉलिंग नहीं करेगा, बैटिंग ऑर्डर भी थोड़ा सा लेट है, ठीक है, तो इसलिए इसको हटाया जा सकता है। अब देखो यहाँ पे हम लोग को सिक्स छः जो प्लेयर है, छः प्लेयर आपको फिक्स मिल गया है, ठीक है, इस मैच के लिए। तो इसी तरीके से छाटना है, ठीक है, इस तरीके से आपको छाट करके छः प्लेयर या सात प्लेयर का आपको फिक्स ले लेना है। तो इस मैच के लिए यह छः प्लेयर आपको फिक्स मिल गए। अब आपको मल्टीपल grand league का टीम बनाना है, जैसे दस टीम बनाना है, ठीक है, या आपको दस टीम या आठ टीम भी बना सकते हो, ठीक है, तो उसमें इन सभी छः प्लेयर को रख सकते हो, ठीक है, या ऐसा भी यहाँ पे कर सकते हो जैसे किसी मैच में यहाँ पे जो रूट को हटा करके इसके जगह पे डेविड मलान को रख करके आपको, मतलब जब आप लोग, मैंने आपको बताया ना, छः आपको सेफ टीम बनाना है, ठीक है, और आपको चार रिस्की टीम बनाना है, तो चार रिस्की टीम में आप लोग यहाँ पे जो रूट को हटा करके यहाँ पे डेविड मलान को रख सकते हो या उसके जगह पे आरबी दर्शन को रख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो मैंने ऋषि टोपली को बताया है, ऋषि टोपली को भी हटा सकते हो और ऋषि टोपली की जगह पे यहाँ पे आरबी दर्शन को ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से आपका छः प्लेयर हो गया। यहाँ पे मैंने एक बैट्समैन को निकाल दिया, एक बॉलर को निकाला और यहाँ पे मैंने जो रूट को निकाला, ठीक है। तो थोड़ा सा रिस्की टीम भी बनाना है, चार रिस्की टीम और छः आपको सेफ टीम बनाना है, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे फिलहाल यहाँ पे जो रूट को मैं रख ले रहा हूँ, ठीक है, और ऋषि टोपली को भी यहाँ पे मैं रख ले रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ऋषि टोपली को मैंने रखा और यहाँ पे डेविड मलान को हटा दिया। तो यहाँ पे छः प्लेयर हम लोग को मिल गया है, ठीक है, जिसका सिलेक्शन ज़्यादा है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पाँच प्लेयर लेना है, ठीक है। तो पाँच प्लेयर में आपको क्या करना है कि पाँच प्लेयर में आपको ढूंढना है कि दो प्लेयर वैसा आपको मिले जिसका सिलेक्शन 40 से लेकर के 60 परसेंट के बीच में हो, ठीक है। तो दो प्लेयर आपको 40 से 60 परसेंट के बीच में ढूंढना है, ठीक है। तो 40 से 60 परसेंट के बीच में यहाँ पे ऑलराउंडर में देखो यहाँ पे कोई नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक ऋषि टोपली है, ठीक है। तो ऋषि टोपली को मैंने ऑलरेडी रख लिया है। यहाँ पे आदिल रशीद है, तो आदिल रशीद को अपने टीम में तो रखा जा सकता है, लेकिन यहाँ पे इस ग्राउंड पे स्पिनर को सपोर्ट नहीं मिलता है, यहाँ पे फास्टर बॉलर को सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग आदिल रशीद को नहीं रखेंगे, इसके जगह पे हम लोग यहाँ पे मार्क वुड को अपने टीम में रख लेंगे, ठीक है। मार्क वुड को अपने टीम में रख लेंगे। उसके अलावा इधर से कोई यहाँ पे देखो एक प्लेयर हम लोग को मिल रहा है जेनी ब्रिस्टो, ठीक है। जेनी ब्रिस्टो मिला है, इसका सिलेक्शन अड़तालीस परसेंट है, तो इसको हम लोग अपने टीम में रख लेंगे। यानी कि आठ प्लेयर यहाँ पे मिल गया है। अब तीन प्लेयर वैसा ढूंढना है जिसका सिलेक्शन यहाँ पे चालीस परसेंट से कम हो या तीस परसेंट से कम हो, ठीक है, तीन प्लेयर। और पिच रिपोर्ट के अनुसार ही टीम बनाना है। तो यहाँ पे बैटिंग पिच है, फास्टर बॉलर को सपोर्ट मिलता है, ठीक है।
तो बैट्समैन में यहाँ पे डेविड मलान को हम हटा देंगे, आरबी दर्शन को हटा देंगे, यहाँ पे तेम्बा बबुआ और हैरी ब्रुक और डेविड मिलर, इन तीनों प्लेयर में से किसी एक प्लेयर को या दो प्लेयर को अपने टीम में रखा जा सकता है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन प्लेयर है ना, तो मैं यहाँ पे हैरी ब्रुक और डेविड मिलर, इन दोनों में से किसी एक को रख लेता हूँ, ठीक है। और जब आप लोग मल्टीपल टीम बनाओगे तो कभी यहाँ पे हैरी ब्रुक, कभी तेम्बा बबुआ, इन दोनों में से किसी एक को रख सकते हो, ठीक है। तो हैरी ब्रुक नहीं तो तेम्बा बबुआ, चलो मैं यहाँ पे तेम्बा बबुआ को ही रख लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक प्लेयर यहाँ पे देखो, यहाँ पे एडन मार्कराम है, लेकिन इसका सिलेक्शन ज़्यादा है तो छोड़ना तो पड़ेगा, ठीक है। तो इसको मैंने छोड़ दिया है। यहाँ पे लियाम लिविंगस्टन और सैम करन है, तो सैम करन हम लोग को बॉलिंग बैटिंग दोनों से पॉइंट दिला सकता है, प्लस में सैम करन फास्टर बॉलर है और इस ग्राउंड पे फास्टर बॉलर को सपोर्ट मिलता है, तो फास्टर बॉलर को अपने टीम में रख लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो एक और प्लेयर चाहिए, तो एक प्लेयर में इस ग्राउंड पे फास्टर बॉलर को सपोर्ट मिलता है, उसके अलावा बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है, तो यहाँ पे फास्टर बॉलर को हम लोग अपने टीम में रख लेंगे। अब देखो यहाँ पे देखना होगा कि यह जो प्लेयर है लुंगी एनगिडी और जी कोसी, इन दोनों प्लेयर में से किसी एक प्लेयर को अपने टीम में रखा जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखो दोनों टीम जो है तगड़ी टीम है, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन फोर का कॉम्बिनेशन रख सकते हो या सिक्स फाइव का कॉम्बिनेशन रख सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लुंगी एनगिडी को अपने टीम में रख लेता हूँ, या इसके अलावा यह जो प्लेयर है ये आपको बैटिंग भी से भी पॉइंट दिला सकता है और बॉलिंग से भी पॉइंट दिला सकता है, तो इस प्लेयर को हम लोग अपने टीम में रख लेंगे। किसी दूसरे टीम में आप लोग लुंगी एनगिडी को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे टीम तैयार हो जाता है। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा, मैंने आपको बताया कि छः सेफ प्लेयर मतलब छः सेफ टीम बनाना है और चार रिस्की टीम बनाना है, ठीक है। तो रिस्की टीम में आपको क्या करना है, रिस्की प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना होगा, यानी कि जिसका सिलेक्शन कम हो, चालीस परसेंट से कम हो, पचास परसेंट से कम हो, उसको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो चार टीम में। और छः टीम में आपको क्या करना है, जिसका सिलेक्शन ज़्यादा हो, मतलब पचास परसेंट साठ परसेंट से ज़्यादा हो, उसको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। जैसे यहाँ पे क्वांटन डिकॉक को कैप्टन बना सकते हो और वाइस कैप्टन यहाँ पे मतलब मार्को जेंसन को बना सकते हो, या वाइस कैप्टन यहाँ पे जो रूट को बना सकते हो, ठीक है। यह आपका सेफ टीम हो जाएगा। उसके अलावा यदि आपको रिस्की टीम बनाना है तो रिस्की टीम में देखो यहाँ पे सैम करन, सैम करन को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, तेम्बा बबुआ को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अब देखो यहाँ पे क्वांटन डिकॉक भी ओपनिंग करेगा, तेम्बा बबुआ भी ओपनिंग करेगा, ठीक है। तो हर एक कोई यहाँ पे जाएगा क्वांटन डिकॉक के साथ, लेकिन अगर आप लोग थोड़ा सा रिस्क लोगे, रिस्की टीम बनाओगे तो यहाँ पे तेम्बा बबुआ के साथ जाओगे तो मान लो क्वांटन डिकॉक अच्छा परफॉर्मेंस कर जाएगा तो इसका सिलेक्शन ज़्यादा है तो आपको आपका जीतना थोड़ा सा मुश्किल होगा। लेकिन वही यहाँ पे तेम्बा बबुआ अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर जाएगा तो इसका कैप्टन का सिलेक्शन केवल एक परसेंट है, ठीक है। तो इसको हम लोग कैप्टन बना सकते हैं। और वाइस कैप्टन में यहाँ पे वाइस कैप्टन में यहाँ पे जेनी ब्रिस्टो को हम लोग बना सकते हैं, इसका भी कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन कम है, ठीक है। यानी कि जिस प्लेयर का सिलेक्शन पाँच परसेंट से कम है कैप्टन वाइस कैप्टन में, उसको हम लोग रिस्की प्लेयर बोलेंगे, ठीक है। तो रिस्की टीम जब आप लोग बनाओगे तो वैसे प्लेयर का को अपने टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है जिसका कैप्टन वाइस कैप्टन में सिलेक्शन मतलब जीरो परसेंट से लेकर के पाँच परसेंट के बीच में हो, ठीक है। ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, कहीं कभी कभी आपका उनचास रुपया वापस नहीं हो आता है, आपका लॉस चला जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग का वह प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस करेगा तो आप लोग अच्छा खासा अमाउंट विन कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को टीम बनाना है, ठीक है। यह जो मैंने बताया बनाया है यह रिस्की टीम बनाया है, ठीक है। आप लोग सेफ टीम भी बना सकते हो। कैसे, कैप्टन यहाँ पे क्वांटन डिकॉक को कर दो, वाइस कैप्टन यहाँ पे जो रूट को कर दो, ठीक है। इस तरीके से आपको बनाना है, ठीक है। तो ए टू जेड मैंने आपको जानकारी दे दिया इस वीडियो के अंदर में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और Telegram ChanneL को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में पहले कमेंट में मिलेगा, ठीक है। ओके, थैंक यू, जय हिंद।